एमपी क्रिश्चियन कॉलेज के आसपास के इलाके का सूनापन और अंधेरे का फायदा इन दिनों असामाजिक तत्वों द्वारा धड़ल्ले से उठाया जा रहा है और असामाजिक गतिविधियों को अंजाम लगातार दिया जा रहा है।
इन दिनों bhilai के अंदरूनी हिस्सों में नशाखोरी करने वाले शाम ढलते ही अपना साम्राज्य स्थापित कर लेते हैं और एक से बढ़कर एक असामाजिक एवं आपत्तिजनक कार्यों को अंजाम दे रहे हैं। ऐसा ही हाल इन दिनों कैलाश नगर स्थित एमपी क्रिश्चियन कॉलेज के आसपास के इलाकों का है, जहां के सूनेपन और अंधेरे का फायदा असामाजिक तत्व खूब उठा रहे हैं। इन इलाकों में मिलने वाली वस्तुएं साफ इशारा कर रही हैं कि इस इलाके में असामाजिक गतिविधियां जोरों पर हैं और यही वजह है कि यहां के आसपास रहने वाले लोग काफी परेशान हो रहे हैं और ऐसी वस्तुएं यहां पर दिखाई देने से उनके बच्चों पर गलत असर पड़ने की बातें भी कह रहे हैं।
ये कैलाश नगर में है, क्रिश्चियन कॉलेज के पास, क्रिश्चियन कॉलेज गेट के पास का इलाका है। और यहाँ पे कुछ दिन से असामाजिक तत्वों का अड्डा बनता जा रहा है नशाखोरी का। अब हम लोग जब रात को टहलने निकलते हैं या रात को कभी घर आते हैं तो देखते हैं हमेशा दो चार पांच लोग यहाँ पर झुंड बना के खड़े रहते हैं और बोलने से गाली गलौज करते हैं, है ना। मारपीट की भी स्थिति एक दो बार निर्मित हो चुकी है और सिरिंज वाला नशा ये बहुत कर रहे हैं यहाँ पर आके और भी गलत गलत काम करते हैं यहाँ पर आके, क्योंकि दोनों साइड अंधेला है और मतलब असामाजिक तत्वों को छुपने का यहाँ पर पूरा जगह है और डेली ये अड्डा बनता जा रहा है यहाँ पर। नहीं, प्रबंधन का हो सकता है अभी जानकारी ना हो इस बारे में, है ना। अब उनको जानकारी दिया जाएगा तो उसके बाद अगर वो कुछ एक्शन ले तो बात अलग। जी, सवेरे हम लोग जामुल थाना में एक आवेदन दे के आए हैं और टीआई से भी फ़ोन में बात हुई है। हमारे भैया हैं सामने तिवारी जी, उन्होंने फ़ोन में बात किया है तो उन्होंने खुद आश्वासन दिया है कि आज हम स्वयं मैं जा कर के स्थिति का जायजा लूंगा और वहाँ पर जाके देखता हूँ, जो भी होगा मैं कार्रवाई करूँगा। ये अभी कुछ दिन से डेली का हो गया है, दिन में तो नहीं, शाम होते ही अंधेरा ढलते यहाँ पर ये जमावड़ा चालू हो जाता है। और हम जो दो तीन भाई हैं, दोनों तीनों अपने काम में बाहर जाते हैं, रात को आते हैं तो देखते हैं यहाँ पर चल ही रहा है, कुछ ना कुछ उल्टा सीधा होता ही रहता है। शासन प्रशासन यहाँ चाह रहे हैं कि आए और जो भी यहाँ पर असामाजिक तत्वों का जो है नशाखोरी का अड्डा बन रहा है, इनको पकड़ें और उसको उचित कार्रवाई करें, बंद करवाएं इसको।
यहाँ के रहवासियों द्वारा संबंधित जामुल थाना में शिकायती आवेदन दे दिया गया है, जिस पर थाना प्रभारी द्वारा त्वरित कार्रवाई करने का आश्वासन भी इन्हें दिया गया है। देखना होगा कि पुलिस प्रशासन किस तरह से ऐसे असामाजिक तत्वों से निपटता है और असामाजिक गतिविधियों पर विराम लगा पाता है। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.